नमस्कार, आप देख रहे हैं Tpv News और मैं हूँ आपके साथ अश्विनी सिरोही। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ। कैबिनेट मंत्री गोविंदराम मेघवाल को धमकी देकर 70 लाख रुपए की फिरौती मांगने के मामले में बीकानेर पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं एक नाबालिग को निरुद्ध किया है। इस संबंध में बीकानेर रेंज आईजी ओम प्रकाश ने जानकारी देते हुए बताया कि गिरफ्तार आरोपियों की पहचान राजेश उर्फ राजू बिश्नोई और रफीक उर्फ राजा के रूप में हुई है। इसके अलावा एक नाबालिग को निरुद्ध किया गया है। फिलहाल पुलिस गिरफ्त में आए बदमाशों से पूछताछ कर मामले की तफ्तीश में जुटी है।
दिनांक आठ छः दो हज़ार बाईस को जयनारायण व्यास कॉलोनी में जो प्रकरण दर्ज हुआ था, जिसमें फिरौती की मांग की गई थी और धमकी दिया गया था माननीय मंत्री महोदय को, उसका पर्दाफाश कर दिया गया है। से उनके जो पुत्र जाते हैं गूगल में वहाँ काम करने के लिए जाते हैं, तो रास्ते में फिर से उनको धमकी देते या उनसे फिर फिरौती की मांग करते, ऐसा इस अनुसंधान में आया है।
राजेश का कोई क्राइम रिकॉर्ड इसके अलावा क्रिमिनल रिकॉर्ड?
साथ में एक मुकदमा दर्ज है।
तेरापंथ धर्म संघ के ग्यारहवें अधिशास्ता महातपस्वी युग प्रधान आचार्य श्री महाश्रमण अपनी धवल सेना के साथ भीनासर से विहार करते हुए शोभायात्रा के साथ रांगड़ी चौक स्थित लालकोठी पहुंचकर नगर प्रवेश किया। इससे पूर्व वे नोखा रोड स्थित स्कूल पहुंचे, जहां आचार्य ने अपने प्रवचन में कहा कि अहिंसा धर्म है, संयम धर्म है और तप धर्म है। आचार्य श्री ने इसकी संपूर्ण व्याख्या कर सभी से कहा कि हमें अहिंसा के मार्ग का अनुसरण करना चाहिए, हमें वाणी और व्यवहार से और अन्य किसी प्रकार से हिंसा नहीं करनी चाहिए। जिले में अपराधियों के हौसले लगातार बुलंद हो गए हैं। नया शहर थाना क्षेत्र में दो पक्षों के बीच झगड़ा हो गया। विवाद में एक व्यक्ति पास में स्थित पुलिस चौकी में जान बचाने के लिए घुस गया। इस दौरान दूसरे पक्ष के लोग पुलिस चौकी में घुसकर युवक पर जानलेवा हमला कर दिया। पुलिस चौकी में उस वक्त एक पुलिसकर्मी ही मौजूद था। जानकारी के अनुसार नत्थुसर गेट स्थित पुलिस चौकी में घुसकर कुछ लोगों ने एक युवक पर जानलेवा हमला कर दिया। पुलिस मौके पर पहुंची, लेकिन तब तक हमलावर वहां से भाग गए। पुलिस ने घायल को तत्काल ट्रॉमा सेंटर पहुंचाया। मामले में कार्रवाई करते हुए तीन लोगों को राउंडअप में लिया गया है। सहारा जमाकर्ताओं के पक्ष में राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल आज सुबह बस्सी में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे। इसके बाद भारी तादाद में कार्यकर्ताओं और समर्थकों के बीच जयपुर कूच किया। बस्सी चौक से मीणा जयपुर सेबी ऑफिस का घेराव करने के लिए जयपुर रवाना हुए। इस दौरान उनके साथ सहारा जमाकर्ताओं की भीड़ जमा हो गई। वहीं किरोड़ी अपने अनोखे अंदाज में ट्रैक्टर पर काला चश्मा लगाकर बैठे हुए नजर आए। बता दें कि सहारा जमाकर्ताओं का करोड़ों रुपया सेबी विवाद के कारण फंसा हुआ है।
आमतौर पर नेताओं को बड़े बड़े कार्यक्रमों में वीआईपी से मुलाकात करते हुए देखा गया है, लेकिन जोधपुर सांसद और केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत रविवार को बिना किसी पूर्व सूचना के अपने पुराने मित्र से मिलने उसके गैराज पहुँच गए। शेखावत सुबह जोधपुर पहुँचे और ग्रामीण क्षेत्रों में कार्यक्रमों में शामिल। चौमू से जोधपुर आते समय शेखावत ने आकलिया चौराहे चौपासनी रोड की तरफ़ चलने को कहा। उनका काफिला मिस्त्री अब्दुल हमीद और अब्दुल वहीद के चौपसानी रोड स्थित गैराज पर पहुँचा। अपने अति व्यस्ततम समय में से कुछ क्षण निकाल कर मिलने पहुँचे शेखावत का अब्दुल हमीद और अब्दुल वहीद ने स्वागत किया। कोतवाली पुलिस की लचर व्यवस्था के चलते पुराने शहर में लाखों रुपए की चोरी के मामले में तेरह दिन बाद भी पुलिस के हाथ खाली हैं। बता दें कि चोरों ने दिन दहाड़े दो सूने मकानों में चोरी की वारदात को अंजाम दिया था। लाखों रुपए के जेवरात और नकदी चोरी करके ले गए थे। मामले में कोतवाली पुलिस के हाथ कोई अहम सुराग नहीं लगा है और चोर पुलिस की गिरफ्त से दूर हैं। ऐसे में कोतवाली पुलिस की कार्यशैली पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। वहीं पुलिस की लचर व्यवस्था से आमजन में रोष व्याप्त है, जिसको लेकर वार्डवासियों ने अतिरिक्त जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। डूंगरपुर ज़िले के चौरासी थाना में बाइक से शादी का नोतरा देने जा रहे युवकों को अज्ञात वाहन ने पीछे से टक्कर मार दी। हादसे में बाइक पर सवार तीन युवकों में से दो युवकों की मौत हो गई, जबकि एक की हालत गंभीर बनी हुई है। जानकारी के अनुसार ज़िले के चौरासी थाना क्षेत्र के मांडली उपली गाँव निवासी युवक गाँव में शादी के लिए निमंत्रण देने में गया था, जहाँ पोस्टमार्टम के बाद शवों को परिजनों को सौंप दिया है। इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Tpv News. नमस्कार।